Hello guys, welcome to my YouTube channel. आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो फिर चलिए आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, types of asexual reproduction. इसका ये पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था रिप्रोडक्शन करके, ठीक। उसमें मैंने asexual_reproduction का जो है डेफिनेशन बताया था, इंट्रोडक्शन भी दिया था और उसका टाइप्स बताया था कि विखंडन होता है और plasmotomy होता है, गेम्यूल होता है, पुनरुद्भवन होता होता है, ठीक। तो फिर उसी का जो है आज हम विस्तार देखेंगे, ठीक, कि खंडीभवन किसे कहते हैं, पुनरुद्भवन किसे कहते हैं, गेम्यूल क्या है, सभी, ठीक। मतलब ये अलैंगिक जनन के प्रकार हैं। तो फिर चलिए देखते हैं सबसे पहला विधि खंडी सॉरी विखंडन द्वारा, ठीक। विखंडन द्वारा बाई फिजन, ठीक, बाई फिजन द्वारा asexual_reproduction देखते हैं। इस विधि द्वारा अलैंगिक अलैंगिक प्रजनन एक कोशिकीय जीव में होता है। ये प्रजनन जो है एक कोशिकीय जीव में होता है, ठीक। इस विधि में एक सेल या सॉरी इस विधि में जो है एक सेल एक या एक से अधिक टुकड़ों में जो है विभाजित होता है, ठीक। और प्रत्येक टुकड़ा या पार्ट एक नया जीव या कोशिका बना लेता है, ठीक है। चलिए मैं इसको अच्छे से समझा देता हूँ। ये वाला जो रिप्रोडक्शन है ये जो है एक कोशिकीय जीव में होता है और इसमें जो है एक कोशिका जो है कई खंड में जो है विभाजित हो जाता है, एक या एक से अधिक खंड में जो है विभाजित हो जाता है या बट जाता है, ठीक। और वो प्रत्येक पार्ट या प्रत्येक भाग जो है एक नया जीव बना लेता है या एक नया सेल जो है डेवलप कर लेता है, मतलब बना लेता है, ठीक। चलिए, और इसके भी टाइप्स हैं, दो टाइप्स हैं, द्विविखंडन और बहुविखंडन, ठीक। द्विविखंडन में क्या होता है, आप नाम से ही स्पष्ट है कि दो भागों में डिवाइड हो जाएगा सेल, या कोई जीव है वो जो है दो पार्ट में जो है डिवाइड हो जाएगा और प्रत्येक पार्ट जो है एक नया जीव और एक नया सेल बना लेगा, ठीक। मैं शॉर्टकट में आप लोगों को बताते चलूँगा क्योंकि पूरा थ्योरी अगर मैं बताऊँगा तो फिर आप लोग बोर हो जाओगे, ठीक है, और समझ भी नहीं पाओगे। तो फिर मैं थोड़ा सा शॉर्ट शॉर्ट बताऊँगा ताकि आप लोग याद कर सकें और अपने से थोड़ा सा ऐड करके जो है आंसर बना ले, ठीक। तो द्विविखंडन में जो है दो भाग में डिवाइड हो जाएगा। फिर उसका एग्जाम्पल देख लिया आप, अमीबा, यूग्लिना, प्लानेरिया, ठीक। बहुविखंडन में क्या होगा, जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, बहु यानी कि अत्यधिक टुकड़ा, मतलब बहुत सारे, ठीक। तो फिर इसमें जो है जीव जो है एक से अधिक भागों में डिवाइड हो जाएगा और प्रत्येक पार्ट जो है एक नया जीव बन जाएगा। इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, इसका एग्जाम्पल है अमीबा, प्लाज्मोडियम, ठीक, आदि। अब देखते हैं बाई बडिंग यानी कि मुकुलन द्वारा asexual_reproduction. ये एग्ज़ाम में बहुत ही पूछा जाता है, आईएमपी है ये, ठीक। कलिकायन या मुकुलन किसे कहते हैं ऐसे पूछा जाता है। तो फिर ये जो है अलैंगिक जनन का जो है प्रकार है, ऐसे लिखना, ठीक। और इस प्रजनन में वयस्क जीव के शरीर पर पहले एक उभार बनता है जिसे कलिका कहते हैं, कलिका या बर्ड, ठीक। इस इस प्रजनन में जो है कोई जीव है तो फिर उसमें जो है एक बर्ड बनेगा, एक उभार टाइप जो है संरचना निकलेगा, ठीक, उसे बर्ड या कलिका कहते हैं।
यह विकसित होकर एक पूर्ण विकसित जीव बना देता है। और जो बर्ड है, जो उसमें उभार उत्पन्न हो रहा है, वो उभार जो है विकसित होकर जो है एक नया जीव बन जाता है, पूर्ण विकसित जीव बन जाता है, ठीक। इसके शरीर के विकास के दौरान, मतलब जो बर्ड है वो शरीर बनेगा पूरा, तो फिर उसके विकास के दौरान वो जो है पोषण अपने जनक से करेगा, ठीक। लेकिन पूर्ण विकास होने पर यह जनक से अलग हो जाता है और जैसे ही उसका पूर्ण विकास होगा अपने जनक से पोषण ग्रहण करेगा जब तक उसमें है तब तक, ठीक। और जब वो सर क्या बोलते हैं, जब वो पूरा विकसित हो जाएगा तब वो अपने जनक से जो है अलग हो जाएगा। चलिए डायग्राम के थ्रू समझते हैं। मुकुलन का एग्जाम्पल आप लोग देख सकते हैं, साइकस, हाइड्रा, प्लेनेरिया, ठीक। मैंने यहाँ पर हाइड्रा का बताया है, ये हाइड्रा है, एक हाइड्रा देखिए इसमें एक उभार उत्पन्न हो रहा है, ठीक। और ये उभार जो है धीरे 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 जो है विकसित होता जाएगा। और ये जब तक इसमें है, मतलब हाइड्रा से मतलब अपने जनक के साथ जुड़ा हुआ है, तब तक ये पोषण जो है अपने जनक से ही ग्रहण करेगा, ठीक। जब ये अलग हो जाएगा, सॉरी मतलब ये पूर्ण तरीके से विकसित हो जाएगा, तब ये जो है अपने जनक से जो है अलग हो जाएगा। पहले इसमें थोड़ा सा उभार उत्पन्न होगा, फिर ये अपने में विकास करेगा, थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा मतलब, फिर ये जब पूर्ण विकसित हो जाएगा तब ये पूर्ण रूप से हाइड्रा बन जाएगा, ठीक। यही है और कुछ नहीं है इसमें। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक। और ये प्लाज्मोटोमी द्वारा, चलिए देखते हैं प्लाज्मोटोमी है क्या, ये भी एग्ज़ाम में पूछा जाता है। सेकंड थर्ड है प्लाज्मोटोमी, ठीक। प्लाज्मोटोमी द्वारा बाई प्लाज्मोटोमी, ठीक। इसमें जो है बहुकेंद्रीय जीव में बिना केंद्रक विभाजन के नया बहुकेंद्रीय जीव बन जाता है। एक जीव है उसमें बहुत सारा केंद्रक है, बट केंद्रक जो है वो विभाजित नहीं होता, बट फिर भी जो है बहुकेंद्रीय जीव बन जाता है। सोचिए, इमेजिन कीजिए कि कोई बहु केंद्रीय जीव है, ठीक, उसमें केंद्रक बहुत सारे हैं, बट बिना केंद्रक जो है विभाजित हुए, केंद्रक जो है विभाजित नहीं होता, उसके बिना भी जो है बहुकेंद्रीय जीव जो है बन जाता है। इसमें जीव का जीव द्रव्य विभाजित होता है और दो जीवों में बट जाता है, ठीक। केंद्रक जो है विभाजित नहीं होता, बट फिर भी बहुकेंद्रीय जीव बन जाता है। और ये कैसे बनता है, इसमें केवल जो है जीव द्रव्य विभाजित होता है और दो नया जीव बना लेता है, ठीक। इसका एग्जाम्पल जो है आप लोग देख सकते हैं। फिर है बाई गेम्यूल, और ये वाला भी और ये वाला भी दोनों जो है इम्पोर्टेंट है। और इसके पहले मैंने गेम्यूल जो बताया, मुकुलन जो बताया था वो भी इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा ही जाता है। चलिए गेम्यूल द्वारा एक जनन में जनन एक विशेष सॉरी इस जनन में जनन एक विशेष प्रकार की गोलाकार कोशिकाओं के समूह द्वारा होता है, ठीक। इस जनन में जनन एक विशेष प्रकार की गोलाकार कोशिकाओं के समूह द्वारा होता है। एक विशेष प्रकार की गोलाकार कोशिकाओं के समूह द्वारा जो है होता है, ठीक। इसे गेम्यूल कहते हैं। एक विशेष गोलाकार कोशिका द्वारा होता है ये वाला रिप्रोडक्शन, ठीक, जिसे गेम्यूल कहते हैं। जब किसी कारणवश जनक की मृत्यु हो जाती है तब अनुकूल परिस्थिति में ये रचना विकसित होकर नया जंतु बनाती, बना देती है, ठीक। और ये जो है ये गोला संरचना जो है, ये गोलाकार जो कोशिका है वो जनक में पाया जाता है और मतलब उसके द्वारा ही रिप्रोडक्शन होता है। और किसी कारणवश जब जनक का डेड हो जाए, मतलब वो उसका मौत हो जाता है, तब अनुकूल परिस्थिति आता है, तब जो है वो एक नया जीव बन जाता है, ठीक। चलिए इसके बाद देखते हैं खंडीभवन। इसका एग्जाम्पल है स्पॉन्जिला। तो फिर प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छा लगा हो तो, ठीक। और दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके और आपका भी फ़ायदा हो। तो फिर चलिए, और सॉरी बीच में डिस्टर्ब करने के लिए। तो फिर चलिए देखते हैं खंडीभवन या पुनरुद्भवन, ठीक। चलिए, वह प्रजनन जिसमें जब जिसमें जब जंतु का शरीर किसी कारणवश या किन्हीं कारण से कई टुकड़ों में कट जाता है या काटा जाता है, ठीक, तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर एक नया जीव बन जाता है। अब देखिए इसमें कह रहा है कि इस प्रजनन में जो है जीव का शरीर कई टुकड़ों में बढ़ जाता है या काटा जाता है या कट जाता है, किसी भी कारण से कटा हो, तो फिर प्रत्येक पार्ट जो है एक नया जीव बना लेता है, ठीक। इसे हम पुनरुद्भवन या खंडीभवन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है हाइड्रा और प्लेनेरिया। चलिए लास्ट देखते हैं बीजाणुओं द्वारा बाई स्पोर्स, ठीक, बाई स्पोर्स बीजाणु अति सूक्ष्म एक कोशिकीय पतली भित्ति वाली संरचना होती है जो कि अंकुरित होकर नए पौधे को जन्म देता है, ठीक। बीजाणु अति सूक्ष्म एक कोशिकीय पतली भित्ति वाली संरचना होती है, ठीक, जो कि अंकुरित होकर नए पौधे को जो है जन्म देता है। बीजाणु का निर्माण केवल फंगी, एल्गी, प्रोटिस्ट एवं मोनेरा समूह के सदस्यों में ही होता है, ठीक। बीजाणु जो है, बीजाणु केवल किस में बनता है, तो फिर फंगी, एल्गी, प्रोटिस्ट और मोनेरा समूह के सदस्यों में ही होता है, ठीक। और बीजाणु कैसे होता है आप लोगों को तो समझ आया होगा, ठीक। तो फिर प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जाते जाते इसको भी पढ़ लीजिए, इसका एग्जाम्पल, ठीक, एग्जाम्पल। और आगे का टॉपिक जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बनेगा, so please subscribe and like. Okay, thank you मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए। तो फिर चलिए आप लोगों से विदा लेते हैं।